करता हूँ आप लोग बहुत सही होंगे। मेरा नाम है Ainul और मैं रहता हूँ लंदन में। और यूके के बारे में ये C P C M R I radiology radiographer ये सारे टॉपिक्स में वीडियोस वगैरह बनाता रहता हूँ। आप जाके मेरा यूट्यूब चैनल चेकआउट कर सकते हो, जहाँ पे आपको बहुत सारे वीडियोस वगैरह मिलेंगे, जहाँ से आप बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हो। अगर आप नए हो इस चैनल पे, आप जाके सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन दबाना मत भूलना, ठीक है? तो आज की जो टॉपिक है वो है how to learn MRI quick. आप एमआरआई जल्दी कैसे सीख सकते हो? एमआरआई जल्दी सीखना एक थोड़ा सा मुश्किल काम है। एमआरआई सीखने के लिए सबसे आपको थोड़ा कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो आपको पता होनी चाहिए और उसके बाद ही आप एमआरआई सीखने के लिए जा सकते हो। तो अगर आप एक हॉस्पिटल में हो और आप एक्सरे, सीटी और सारा चीज़ें एक्सप्लोर कर चुके हैं, एमआरआई रह गया है, एमआरआई करना चाहते हो तो एमआरआई के लिए आपको बेसिक सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। दो तीन चीज़ें आज मैं डिस्कस करूँगा। आ, ये सीरीज़ चलेगा पूरा, चार पांच वीडियो मैं इस टॉपिक में अपलोड करूँगा जहाँ पे आपको बताऊँगा कैसे आप एमआरआई सीख सकते हो, ठीक है। सबसे पहले आपको एमआरआई क्या है पता होनी चाहिए, एमआरआई कैसे काम करता है ये पता होनी चाहिए। एमआरआई एक मैग्नेट है। एमआरआई के अंदर जब भी कोई भी पेशेंट जाता है, पेशेंट को जब भी एमआरआई के अंदर डाला जाता है, पेशेंट की बॉडी के अंदर जो वाटर मॉलिक्यूल की जो हाइड्रोजन आयन होता है उसकी जो डायरेक्शन है वो नॉर्थ एंड साउथ पोल में लाइन हो जाता है। उसके बाद उसके जो प्रिसेशनल फ्रिक्वेंसी, एक रेडियो फ्रिक्वेंसी इमिट करता है, जो रेडियो फ्रिक्वेंसी हम कॉयल बॉडी पेशेंट की बॉडी में लगाते हैं, उस कॉयल को यूज़ करके उस रेडियो फ्रिक्वेंसी को कैप्चर करा जाता है। उसके बाद ग्रेडियंट शीम एंड जो रिसीविंग कॉयल्स है एमआरआई मशीन के अंदर, वो सारे के स्पेस एल्गोरिदम को यूज़ करके इमेज में कन्वर्ट करते हैं। ये बेसिक एमआरआई की मतलब ऐसे एमआरआई काम करता है, ठीक है। तो एमआरआई जब आप करने जाओगे, जब एमआरआई करोगे, धीरे धीरे बहुत सारी चीज़ें आओगे। एमआरआई एक बहुत बड़ा टॉपिक है टू बी ऑनेस्ट रेडियोग्राफर्स के लिए। तो सबसे पहले आपको क्या पता होनी चाहिए, प्लेन्स ऑफ बॉडी। आपको ह्यूमन बॉडी के सारे प्लेन्स याद होने चाहिए, आपको रट्टा होनी चाहिए। एक्सियल, कोरोनल, सेजिटल। एक्सियल को ट्रांसवर्स भी बोलते हैं, ठीक है। मैं अभी आगे वीडियो में ये पूरा एक्सप्लेन करूंगा कैसे कहाँ पे क्या क्या बोला जाता है। तो ये जो है, ये ग्रीन देख रहे हो आप, ये एक्सियल है, इसको ट्रांसवर्स बोलते हैं। कोरोनल ये वाला कोरोनल है और सेजिटल या ऐसे सेजिटल ये वाला सेजिटल है, ठीक है। तो सेजिटल प्लेन जो है वो divides in the body in organ into left and right halves. तो आप, आप इमेजिन करो आपकी जो नाक है वहाँ से एक लाइन गुजर रही है mid line of your body, उसको इमेजिनरी दो डिवाइड करो, दो, दो हिस्से में डिवाइड करो, उसको सेजिटल प्लेन बोलते हैं। वो जो प्लेन आपको मिलेगा उसको सेजिटल बोलते हैं। कोरोनल है, आप, आपकी जो कान है, कान को, कान में एक mid line side by side, मतलब आगे ये पीछे को दो डिवाइड करना है, तो उसको आप कोरोनल बोलते हैं, जैसे एंटीरियर टू पोस्टीरियर। एक्सियल तो आपको पता है ऊपर और नीचे, ठीक है। बॉडी को सुपीरियर और इंफीरियर पोर्शन में अगर दो डिवाइड करना है तो आपको एक्सियल प्लेन्स में करना पड़ेगा। तो ये बेसिक, बेसिक अंडरस्टैंडिंग है प्लेन्स क्या होते हैं, क्योंकि ये एमआरआई में हर एक सेकंड में आपको काम आएगा, हर एक सेकंड में एमआरआई में काम आएगा, ट्रस्ट में।
तो यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे ये है a sagittal section of human brain. ये ह्यूमन ब्रेन है, इसकी जो सेजिटल है साइड व्यू है, इसको हम लेटरल भी बोलते हैं, एक्सरे में लेटरल बोलते हैं बेसिकली, ये लेटरल व्यू है। तो यहाँ पे देख सकते हो आप ब्रेन को ऐसे बीच में से काटा गया है, इसको बोलते हैं सेजिटल व्यू। और कोरोनल व्यू, कोरोनल को आप एपी कह लो, हाँ एपी कह सकते हो एक्सरे के व्यू में एपी, पर obviously x ray cross section imaging नहीं है। तो कोरोनल में आगे पीछे अगर आप चीज़ को डिवाइड करोगे तो उसको कोरोनल बोला जाएगा, और ऊपर और नीचे डिवाइड करोगे तो उसको बोला जाएगा एक्सियल या ट्रांसवर्स। कुछ कुछ लोग उसको हॉरिजॉन्टल सेक्शंस भी बोलते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो ये जो ये है एक्सियल, इसको बीचों बीच काटा गया है ऊपर और नीचे, और ये कोरोनल है, ऐसे प्लेन किया गया है ऐसे, इसको कोरोनल बोलते हैं, ये ऐसे साइड बाय साइड इसको सेजिटल बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे देखो अच्छे से दिखाया गया है। क्यों मैं ये प्लेन में इतना प्रेशर दे रहा हूँ आप लोगों को सीखने के लिए, क्योंकि ये जो टॉपिक है प्लेन, ये डेली काम आता है। आप किसी भी बॉडी पार्ट का एमआरआई कर रहे होंगे, आपको एक्सियल, कोरोनल और सेजिटल पता होनी चाहिए, कौन सी कौन सी ऑर्गन का सेजिटल कहाँ से निकलेगा, कोरोनल, ओब्लिक्स करने हैं, एक्सियल निकालनी है, ये तो ये प्लेन आपको डिटेल में पता होनी चाहिए। मैं तो ऊपर ऊपर आप लोगों को बता रहा हूँ, आप किसी भी बुक पकड़ लो, हर एक बुक में बेसिक प्लेन्स के बारे में लिखा हुआ है, आप जाके वहाँ पे इसकी डिटेल पढ़ सकते हो, और डिटेल जानना बहुत ज़रूरी है इसके लिए। उसके बाद जो आपको जानने की खास ज़रूरत पड़ेगा वो है डेली बेसिस पे आपको जानने की ज़रूरत पड़ेगा, पता होने की ज़रूरत पड़ेगा, वो है anatomical landmark of human body. ये मैंने एक पिक्चर लगाया हुआ, आप देख सकते हो, जो टेम्पोरोमेंडिबुलर जॉइंट जहाँ पे होता है, occipital protuberance, atlanto occipital articulation, C one, तो एंगल ऑफ मैंडिबल में आपको सर्वाइकल वर्टिब्रा थ्री मिलेगा। थायराइड कार्टिलेज जो क्रूशिएट कार्टिलेज है उसके हिसाब से थर्ड सर्वाइकल का सी सिक्स मिलेगा। First rib, second thoracic vertebra, sternal notch, second and third thoracic vertebra. ये जो लैंडमार्क्स है, लैंडमार्क बेसिकली ये होता है ना, किसी को आप घर आने के लिए बोलते हो तो फिर बोलते हो कि भाई उधर देखिए पोस्ट ऑफिस है, पोस्ट ऑफिस की अपोजिट साइड मेरा घर है, तो इधर आ जाना। तो वैसे ही होता है लैंडमार्क ह्यूमन बॉडी में। जैसे आप एंटीरियरली आप स्पाइन की फोर आप फिल नहीं कर सकते हो, लेकिन आपको पता है कि स्टर्नल एंगल कहाँ है। स्टर्नल एंगल सामने से आप देखोगे तो वहाँ पे पीछे स्टर्नल एंगल के बराबर में ही सी फोर होता है। तो आप अगर आप ऐसे पोजीशन करोगे तो आपको पता लगेगा कि हाँ पोजीशन मैंने सी फोर में टी फोर में किया है। तो ये बेसिक ये आइडिया है एनाटॉमिकल लैंडमार्क के लिए। तो आप ये सारी चीज़ें देख सकते हो, इस पर मैंने वीडियो को पॉज करके आप पढ़ सकते हो, ये याद कर लेना। कभी भी जैसे मान लीजिए अब आपको लंबर एमआरआई करना है तो पेशेंट को पोजीशन कहाँ करना पड़ेगा, आपको ऑब्वियसली एल वन में करना पड़ेगा। तो एल वन में आप कहाँ करोगे, एल वन में करने के लिए two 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 centimetre above the umbilical point. So ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है याद रखने के लिए, इसी को लैंडमार्क बोला जाता है। तो आप ये चीज़ याद रखो, इस चीज़ को पढ़ो और ज़्यादा से ज़्यादा इसमें नॉलेज गेन करो इस टॉपिक में।
लैंडमार्क्स और प्लेन्स, ये बेसिक है एमआरआई शुरू करने के लिए, ठीक है। उसके बाद ये स्कल के एनाटॉमी और स्कल की जो पोजीशनिंग्स है, जो लैंडमार्क्स है, ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। ये ऑर्बिटोमेटल बेस लाइन जिसको आरबीएल बोलते हैं, रेडियोग्राफिक बेस लाइन भी बोलते हैं, external occipital protuberance, anthropological base line, vertex, auricular line, उसके बाद यहाँ पे इंफ्रा इंफ्रा ऑर्बिटल लाइन, उसके बाद इंटर ऑर्बिटल और इंटर प्यूपिलरी लाइन, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। कभी पेशेंट को पोजीशन करोगे तो सिमेट्रिकल होना चाहिए एमआरआई में, एक्सरे में। ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इस चीज़ को अच्छे से पढ़ो। अगर आपने शुरू में नहीं पढ़ा है, अभी आप पढ़ सकते हो, इतना ज़्यादा टफ नहीं है, याद रखने की चीज़ें है, बस आपको याद रखना है और कुछ नहीं करना, ठीक है। तो अगर आप अभी एक नया एमआरआई सीखने जा रहे हो तो ये दो टॉपिक जो मैंने आज बताया आपको, लैंडमार्क्स एंड प्लेन्स, ये दो चीज़ आपको अच्छे से पढ़ना है, अच्छे से याद करना है। अगला टॉपिक मैं बताऊंगा क्या-क्या चीज़ें एमआरआई में, क्या-क्या इक्विपमेंट्स है, क्या-क्या कॉयल्स है एमआरआई में, और एमआरआई में क्या-क्या सीक्वेंसेस चलते हैं, वो आपको पता होनी चाहिए, बेसिक सीक्वेंसेस, वो आपको अगले वाले वीडियो में बताऊंगा। तो आज के वीडियो में यहीं पे ख़त्म करता हूँ। आशा करता हूँ आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। ऐसे इन्फॉर्मेटिव रिलेटेड वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।